हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। लगातार तीसरा दिन और मार्केट की नेगेटिव साइड पे क्लोजिंग 43 पॉइंट माइनस साइड पे मार्केट ने आज की क्लोजिंग दी है। लेकिन अगर आज का हाई और लो अगर आप देखेंगे तो ये सत्तर हज़ार छः सौ पैंतालीस का हाई और sixty nine thousand seven eighty three का लो, यानी कि करीबन करीबन साढ़े आठ सौ से नौ सौ पॉइंट का एक उतार चढ़ाव मार्केट ने आज के दिन में देखा है। और फिर सत्तर हज़ार दो सौ नब्बे पे और सेवेंटी थाउजेंड वन फिफ्टी का लेवल मेंटेन करते हुए आज हमारा इंडेक्स बंद हुआ है, जहां पर तेईस करोड़ के जो एक एवरेज वॉल्यूम्स कंटिन्यू पिछले तीन चार दिन से मार्केट के अंदर बन रहे हैं। ईद के बाद से जो एक नॉर्मल रूटीन में जब मार्केट आई है तो आज चौथा दिन है और पिछले तीन दिन लगातार भी यही वॉल्यूम्स आए हैं। तो एक एवरेज वॉल्यूम जो है वो बाईस तेईस करोड़ के मार्केट में kse100 में खासतौर पर बनना शुरू हो गया। तो आज के जो उतार चढ़ाव है उसके अंदर जो सबसे ज्यादा आप देख रहे हैं जो कंट्रीब्यूशन है गिरावट का, वो आप ये आपके सामने नजर आ रहा होगा कमर्शियल बैंक्स का सेक्टर। कमर्शियल बैंक्स ने जो है आज सबसे ज्यादा पॉइंट्स लूज किए और सबसे ज्यादा जो है वो मीजान बैंक के पॉइंट निकले हैं। और फिर उसके बाद फर्टिलाइजर सेक्टर है जो जरा सा मार्केट के रेस्क्यू पे आया और उसके अंदर एंग्रो फर्टिलाइजर ने जो है काफी पॉइंट्स ऐड किए, मैं आपको दिखाता भी हूँ। और इन दोनों कंपनीज के जो है वो आज रिजल्ट भी अनाउंस हुए। तो ये, ये पहली डंडी आप देख रहे हैं, पहली ही कैंडल जो आपको नजर आ रही है पॉइंट्स कंट्रीब्यूटर की, इसके अंदर एंग्रो फर्टिलाइजर के 113 पॉइंट प्लस हुए और मीजान बैंक ने जो है वो 146 पॉइंट निकाले हैं। तो इनकी वजह से काफी ज्यादा इंडेक्स के अंदर उतार चढ़ाव देखा गया। लेकिन इसके अलावा जो स्टॉक चल रहे थे उसके अंदर एक सबसे पहले तो हमारे सामने है नेशनल रिफाइनरी जो कि कैप लगा के बंद हुआ, जिसने साढ़े तेरह पॉइंट ऐड किए। और इसके अलावा साजगार इंजीनियरिंग वो भी करीबन 520 का एक हाई लगाया, लेकिन चूंकि वो टॉप पॉइंट्स कंट्रीब्यूटर में नहीं है, kse100 का स्टॉक नहीं है, इसलिए आपको पॉइंट्स कंट्रीब्यूटर में नजर नहीं आ रहा। तो नेशनल रिफाइनरी और साजगार इंजीनियरिंग इन दोनों ने ट्रेडिंग का माहौल बना के रखा हुआ था और साथ ही जो इंडेक्स के अंदर उतार चढ़ाव है वो ईफर्ट और मीजान बैंक की तरफ से था। तो बहुत ही फ्रूटफुल और बहुत ही शानदार दिन मैं आज का मानूंगा, क्योंकि ट्रेडिंग के हवाले से हो, चाहे रिजल्ट्स के हवाले से हो, चाहे उतार चढ़ाव के हवाले से हो, एक बहुत ही जैम पैक दिन रहा है और बहुत ही जबरदस्त काम करने वाला दिन मार्केट का आज रहा है। तो रिजल्ट की जहां तक मैं बात कर रहा था तो ये एंग्रो फर्टिलाइजर का जो रिजल्ट है इसके अंदर 59% कंपनी के प्रॉफिट जो है वो बढ़े और फिर साथ कंपनी ने आठ रुपए का यहाँ पे देख सकते हैं आप, आपके सामने आ रहा है आठ रुपए का कंपनी ने डिविडेंड भी आज अनाउंस किया। और उसके बाद ही हमने देखा कि एक शानदार मार्केट ने जंप लिया। लेकिन उससे पहले मीजान बैंक का जो रिजल्ट आया था तो मीजान बैंक की अर्निंग्स अगर आप देखेंगे तो करीबन करीबन पैंसठ फीसद से बढ़ी है फर्स्ट क्वार्टर के अंदर, और कंपनी ने साथ जो है वो सात रुपए फी शेयर का डिविडेंड भी अनाउंस किया। लेकिन चूंकि एक कहानी खत्म हो गई थी और ऑलरेडी इसके अंदर एक टेक्निकली भी जो है वो चैनल का टॉप बन रहा था, सुहेल साहब ने अपनी वीडियो में बताया था, तो उसकी वजह से एक गिरावट इसके अंदर देखी गई और कह लीजिए कि खबर जो है वो या रिजल्ट जो है उसका एक बहाना बना गिरने का। फिर इसके अलावा जो एक रिजल्ट आया अच्छा बेहतर, वो है लोटे केमिकल का, कि जहां पर कंपनी के प्रॉफिट जो है वो पैंसठ फीसद से कुछ कम हुए हैं क्वार्टर के अंदर, लेकिन साथ ही कंपनी ने पचास पैसे का डिविडेंड भी अनाउंस किया। तो इससे पहले अभी पांच एक रुपए का डिविडेंड था, डिविडेंड था जो कि चार या पांच अप्रैल को एक्स हुआ, उसके बाद फिर पचास पैसे का डिविडेंड, तो एक जरा पे आउट देने वाली कंपनी बन गई और जरा अब इन्वेस्टर्स की नजर में आएगी। तो ये जी कुछ रिजल्ट थे और रिजल्ट के हवाले से ही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये हमारी Website है sohailfarooq and co dot com. इस Website को अपने पास जरूर बुक मार्क करके रखिए, क्योंकि आने वाले जितने भी रिजल्ट्स हैं या पे आउट्स हैं वो आपको तमाम यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे बोर्ड मीटिंग का मैं सेक्शन खोलता हूँ तो कल का जो दिन है।
इसके अंदर आप देखेंगे जैसे साजगार इंजीनियरिंग आज के दिन के साढ़े पाँच बजे रिजल्ट था, तो ये कल सुबह सबसे पहले ही मार्केट के अंदर रिजल्ट ये आएगा। इसके अलावा हमारा ये ज्वाइन और WhatsApp Channel का बैच भी दिया गया है, इस पे जब आप क्लिक करेंगे इस बटन पे तो आप हमारे WhatsApp Channel पे भी ज्वाइन हो जाएंगे। तो sohailfarooq and co dot com इस Website को जरूर अपने पास बुक मार्क करके रखिए। तो साजगार इंजीनियरिंग के जैसे मैं बात कर रहा था, तो इसके रिलेटेड भी आज एक खबर आई कि इसने जो है वो एक हैवल की जो हैवल कंपनी है, जो ग्रेट वॉल मोटर्स है, उसका जो ब्रांड है हैवल, उसके अंदर Raptor H I four S U V photos की एसयूवी की जो है वो फोटोज रिलीज की गई और उसकी वजह से हमने देखा कि साजगार ने एक अच्छा लेवल सस्टेन किया हुआ था आज। और फिर हमने अपने WhatsApp Group पे इसकी कॉल भी दी हुई थी। आप देख रहे हैं कि साजगार की कल रात को हमने अपने WhatsApp Group पे कॉल दी गई थी, जहां पर पाँच सौ दो का जो रेट है, फिर जब उसने हिट किया तो उसके बाद फिर इसको कंटिन्यू लेके चले और उसके बाद बताया कि पाँच सौ रुपये का अगर लेवल सस्टेन रहता है तो पाँच सौ बारह और पाँच सौ अठारह का टारगेट हो सकता है। और फिर ये जब टारगेट आए तो फिर हमारे टारगेट जो है वो हिट भी हुए। तो इसी तरीके की जो डिफरेंट कॉल्स हैं ट्रेडिंग की वो हमारे WhatsApp Group पे दी जा रही होती है। नंबर है zero three zero three two seven one two nine seven two. इस नंबर पे अभी राब्ता करेंगे, मुझे WhatsApp पे मैसेज करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको तफसीलात बता दूंगा और आप हमारे WhatsApp Group पे आ जाएंगे, जहां पर आपको ट्रेडिंग की कॉल्स हो या फिर मार्केट की अपडेट्स हो, तमाम तफसीलात यहाँ पे मिल रही होती हैं। तो नंबर पे अभी राब्ता कीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर मिल जाएगा। इसके अलावा जी आगे बढ़ते हैं तो जरा आज की कैंडल को डिस्कस कर लेते हैं और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जो दो शानदार स्टॉक्स हैं एनआरएल और साजगार, उन दोनों को भी आज डिस्कस किया जाएगा कि क्या परफॉर्मेंस आज उनकी रही और अब अगला दिन उनका कैसा गुजर सकता है। तो इंडेक्स की रेंज अगर हम देखें तो कल के दिन जो हमने इंडेक्स को छोड़ा था अपना, वो यहाँ पे छोड़ा था और मैंने आपको बताया था कि इंडेक्स बिल्कुल अब अपने सपोर्ट एरिया के करीब करीब बंद हुआ है। लेकिन आप कह लीजिए कि मार्केट ने एक जबरदस्त ओपनिंग दी जो आज वो दी इस एरिया के ऊपर, और एक आप देख सकते हैं ये गैप अप ओपनिंग थी इंडेक्स की, पंद्रह मिनट का ये चार्ट है। तो गैप अप ओपनिंग देके इंडेक्स ने पहले कोशिश करी कि सत्तर हजार चार सौ पचास का जो रेजिस्टेंस है उससे ऊपर थी तो उसको मेंटेन करने के, लेकिन उसके बाद जो ही ये रेजिस्टेंस जो है वो सपोर्ट जो था, जो पहले सपोर्ट था वो जैसे ही टूटा तो उसके बाद इंडेक्स कहीं भी नहीं रुक पाया। और उसके बाद जब ये वाला सपोर्ट टूटा है सत्तर हजार एक सौ पचास का, तो उसके बाद तो बार बार जो मैं पिछले तीन वीडियो से भी आपको बता रहा हूँ कि ये यहाँ पर गैप फिलिंग की तरफ आपको आता हुआ इंडेक्स नजर आएगा। तो आज बेसिकली कह लीजिए कि गैप फिलिंग ऑलमोस्ट हो चुकी है, सिर्फ पचास से सत्तर पॉइंट रह गए हैं, लेकिन सत्तर हजार पॉइंट के अंदर सत्तर पॉइंट रह जाना तो कुछ भी बात नहीं होती ना। तो इंडेक्स सत्तर हजार पे है तो इसलिए अब ये सत्तर पॉइंट का जो गैप है ये अब कोई मायने नहीं रखता बहुत ज्यादा, तो इसलिए अब हम समझेंगे कि बिल्कुल इसके अंदर गैप फिलिंग हो गई। गैप फिलिंग हुई, उसके बाद मार्केट ने अपना लेवल सस्टेन किया और फिर साथ ही जो एंग्रो फर्टिलाइजर का रिजल्ट आया उसके बाद आप देख रहे हैं कि जबरदस्त बाइंग प्रेशर के साथ बाईस मिलियन के वॉल्यूम्स, बाईस मिलियन के वॉल्यूम्स जो है वो आज के दिन आखिरी कैंडल ये जो बनी है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि बाईस मिलियन के वॉल्यूम्स के साथ और इंडेक्स ने जो क्लोजिंग दी आज आ, वो ऊपर की तरफ, और एक टाइम पे तो मार्केट ने अपनी कोशिश करी कि सत्तर हजार चार सौ बयासी का जो लेवल है उसको भी आगे की तरफ जो है वो मेंटेन करके रखे, लेकिन फिर उसके बाद जो पोस्ट क्लोजिंग आई है तो उसके अंदर हमें नजर आया कि यहाँ पर मार्केट ने जो है वो तिरालीस पॉइंट माइनस साइड पे अपनी क्लोजिंग दी है। तो जी ये आज की सिचुएशन थी कि जहां पर इंडेक्स ऊपर की तरफ बंद हुआ है हमारा, लेकिन अभी चूंकि लेवल जो हमारा सस्टेन है सत्तर हजार एक सौ पचास का, तो अभी हम ऊपर की ही उम्मीद रख सकते हैं। तो कल के दिन भी मार्केट ऊपर जाए तो पहले आप लोगों ने यही देखना होगा सेम सिचुएशन कि अगर इंडेक्स जो है वो सत्तर हजार चार सौ को क्रॉस करके दोबारा एक गैप अप ओपनिंग देता है और उसके बाद दोबारा ये सत्तर हज़ार छह सौ पचास के करीब करीब, सात सौ पचास के करीब करीब रेजिस्टेंस आ रहा है। तो इंट्राडे में जरूर प्रॉफिट टेकिंग कीजिएगा, gradual profit taking is advice. High side पे प्रॉफिट टेकिंग करेंगे। इंट्राडे के अंदर ही आपको मालूम है कि जैसे ही हाई साइड पे, जैसे आज भी मार्केट ऊपर की तरफ खुली तो हमने अपने WhatsApp Group पे सिर्फ प्रॉफिट टेकिंग की कॉल दी थी और वहां से मार्केट जो है वो नीचे की तरफ आई थी। तो आप हाई साइड पे प्रॉफिट टेकिंग जरूर कीजिएगा कल के दिन और फिर दोबारा आपको बाइंग और डिप का और शिफ्टिंग का मौका मिल सकता है। स्टॉक्स की तरफ बढ़ते हैं जी, और आप लोग भी अपने स्टॉक जरूर बताइएगा कि आपने कौन कौन से स्टॉक्स के बारे में जानना है। तो सबसे पहले साजगर की ही बात कर लेते हैं, जैसे कल इसका रिजल्ट भी है और आज जबरदस्त शानदार तरीके से चला भी और एक नया हाई इसने दिखा दिया है। तो अभी देखेंगे तो आज के वॉल्यूम्स देखेंगे तो बहुत तगड़े अच्छे वॉल्यूम्स है, ट्वेंटी सेवन मिलियन के, टू पॉइंट सेवन मिलियन के, सॉरी, टू पॉइंट सेवन मिलियन के वॉल्यूम्स है, सत्ताईस लाख के इसके अंदर वॉल्यूम्स आज ट्रेड हुए। अच्छा, इसके अंदर हुआ क्या है कि पहले इसने जो चैनल का बॉटम है, जो छोटा चैनल है, जब इसने दोबारा एक छोटा ब्रेकआउट दिया तीन सौ नब्बे रुपए से, तो वहां से अगर हम देखें तो इसने जो चैनल के बॉटम यानी कि करीबन करीबन चार सौ तीस रुपए से फिर एक सपोर्ट लेके ऊपर की तरफ गया और फिर ये पाँच सौ रुपए के करीब करीब जो टकराया है चार सौ सत्तानवे पे, और उसके बाद फिर ये चैनल का हाई बनता था, उसके बाद वहां से नीचे आया, फिर चैनल का सपोर्ट लिया, उसके बाद इंटरडे में ही ऊपर गया और उसके बाद अगले दो दिन जो है पिछले दो दिन साइड साइडवेज में गुजारा और आज जो है वो बिल्कुल चैनल के सपोर्ट पे ट्रेड करता रहा काफी देर तक। हमारी कॉल भी मैंने आपको दिखाई, वो उसी एरिया के करीब करीब मौजूद थी, यहाँ पे ट्रेड करता रहा और उसके बाद इसने ऊपर की क्लोजिंग दी है। अभी ऊपर की जो क्लोजिंग दी है और फिर कल रिजल्ट भी है, तो रिजल्ट के अंदर पिछले काफी वक्तों से कंपनी का एक बहुत अच्छा जो है वो रुझान बना हुआ है कि काफी स्ट्रॉन्ग रिजल्ट इसके आ रहे हैं और काफी स्ट्रॉन्ग इसके फंडामेंटल्स है। एक राइट का भी एक रूमर घूम रहा है कि राइट शेयर्स भी अनाउंस कर सकता है, लेकिन देखते हैं, let's see, कल सुबह जो है वो सारे राज इसके फाश हो जाएंगे कि ये क्या करने जा रहा है। तो एक आपको चांस ऊपर की तरफ मिल सकता है और फिर ये जो चांस मिलेगा तो उसके बाद जो इसका आ, समझ लीजिए कि जो टॉप हो सकता है वो अभी के लिए जो नजर आ रहा है इस चैनल का टॉप वो करीबन करीबन ये पाँच सौ चालीस के करीब करीब पाँच सौ बयालीस के करीब करीब नजर आ रहा है। तो यहाँ पर एक कुछ प्रॉफिट टेकिंग कल के दिन करनी चाहिए। अभी करंट रेट जो है वो पाँच सौ सोलह का है, तो करीबन करीबन आप समझ लीजिए कि बीस से बाईस रुपए या पच्चीस रुपए का एक मूव सुबह सुबह अप साइड के अंदर दे सकता है। वहीं पर आपको अगर आपने बाइंग की हुई है तो प्रॉफिट टेकिंग का चांस मिल सकता है और फिर उसके बाद देखते हैं हम कि किस तरीके से ये दोबारा चैनल के बॉटम पे आता है या फिर कोई एक नया सपोर्ट बनाता है। तो ये जी साजगार इंजीनियरिंग की स्ट्रेटेजी हो गई। इसके बाद नेशनल रिफाइनरी को डिस्कस कर लेते हैं जो कि आज बड़ा शानदार तरीके से चला था। तो नेशनल रिफाइनरी, अच्छा नेशनल रिफाइनरी के बारे में हमारे WhatsApp Channel पे सुहेल साहब ने और हमारे WhatsApp Group पे भी ऑलरेडी बताया हुआ था और मैंने भी दो सौ पैंसठ रुपए से कंटिन्यू इसकी कॉल लेके चल रहा था। तो आज ये देखें जी, मेरे सामने अभी अभी चार्ट मैंने आपको खोला है, तो ये देखें, एक तो कैंडल्स देखें इसकी, पिछले दिनों भी काफी ज्यादा एक्यूमुलेशन हुई थी इसके अंदर, फाइव पॉइंट सेवन मिलियन सत्तावन लाख के जो है वो शेयर्स खरीदे गए थे और उसके बाद इसने रेट सस्टेन किया अपना और कल के दिन जो वॉल्यूम्स थे वो भी बढ़े हुए थे पंद्रह लाख के वॉल्यूम्स और आज के जो वॉल्यूम्स है वो बाईस लाख के वॉल्यूम्स है इसके अंदर। और साथ ही आप देखें कि बिल्कुल एक तो रेजिस्टेंस भी बंद हुआ है, लेकिन बहुत शानदार बात क्या हुई है इसके अंदर, आप देखें ये जो ब्लैक लाइन चल रही है ये चैनल खींचा हुआ है पुराना, और पुराना जो चैनल है ये अपवर्ड का चैनल है। मैं आपको सही तरीके से अगर दिखाऊं तो ये पुराना देखें आप, ये आपको नजर आएगा पुराना अपवर्ड का चैनल है और इस चैनल के अंदर क्लोजिंग दी है इसने। तो ये बहुत बड़ी बात है कि अगर ये कल सही मानों में इसने अगर अब ऊपर की तरफ जाना है ना तो ये तीन सौ बारह का रेट क्रॉस करके और ऊपर की तरफ खड़ा रहे, यहाँ पे कुछ कंसोलिडेट करे, एक दफा चैनल को टेस्ट करने आएगा तो भी यही तीन सौ दस से तीन सौ पांच का रेट बनेगा। तो चैनल को टेस्ट करके दोबारा ऊपर जाएगा तो फिर अगले जो एरियाज इसके पास बनेंगे वो बनेगा जी, ये वाला एरिया बनेगा एक तो तीन सौ सत्ताईस रुपए का करीबन करीबन, और फिर उसके बाद जो अगला टॉप बनेगा वो हमें नजर आता है ये तीन सौ।
पैंतालीस के करीब करीब, तीन सौ पैंतालीस सैंतालीस के करीब करीब। तो ये बिल्कुल अप ट्रेंड में आ जाएगा, पुराने चैनल के अंदर वापस आ जाएगा, तो इसके अंदर मूव जो है वो तेज होता हुआ आपको नजर आएगा। अच्छे वॉल्यूम्स भी बने हैं, तो एक एक्यूमुलेशन भी हुई है, तो जरूर इसके अंदर चांस लिया जा सकता है। कल बाइंग करके इसके अंदर काम किया जा सकता है। स्टॉप लॉस आपका होना चाहिए तीन सौ पांच रुपए से नीचे नीचे इंट्राडे के अंदर ही, ठीक है, क्लोजिंग बेसिस पे। और साथ ही फिर ये तीन सौ पैंतालीस क्रॉस करेगा तो फिर उसके बाद चूंकि अप ट्रेंड में होगा तो फिर हम देख सकेंगे इसको रिसेंट हाई की तरफ, और उसके बाद शायद हो सकता है कि नए ब्रेकआउट की तरफ भी चले जाए जो कि चार सौ पचास और चार सौ साठ जो कि चैनल का टॉप बनता है, ठीक है। तो ये हो गई एनआरएल की स्ट्रेटेजी, यानी कि कल इसके अंदर बाइंग करके काम करना चाहिए, चैनल के अंदर दोबारा वापस आ चुका है। इसके अलावा जी अगला स्टॉक जो कि आज बहुत जिसको मार पड़ी है और मार पड़ने का ऑलरेडी बता दिया गया था, काफी लोगों ने इसके बारे में पूछा है तो मैं इसको डिस्कस कर रहा हूँ, वो है सर्ल पाकिस्तान। अब सर्ल पाकिस्तान के अंदर देखें, मेरी परसों की वीडियो है जब मैंने पीआरएल और, अ, पीआरएल के साथ इसके बारे में बात की, डिस्कस किया था, तो देखिए आप ये कंटिन्यू जो है वो एक तो एक अजीब सी सिचुएशन में ना तो ये अप ट्रेंड में सही मानों में जा पा रहा है, ना डाउन ट्रेंड से निकल के साइडवेज में गया, एक खबर लगी तो उसके बाद अप ट्रेंड में गया, लेकिन अप ट्रेंड में सही मानों में रुक नहीं पाया क्योंकि खबर का एक जोर था, तो उसके बाद इसने नीचे आना ही था। और मैंने आपको वहां पे प्रॉफिट टेकिंग का बताया था कि वो इंट्राडे में मूव ऊपर जाए वो ठीक है, लेकिन आपने प्रॉफिट टेकिंग करनी है। अब जो है वो इसके पास एक आखिरी स-, स-, सत्तावन रुपए करीब करीब का जो एरिया है वो मौजूद था, तो वहां पर इसने जो है वो कुछ सपोर्ट लेने की कोशिश की है। अगर मैं आपको यहाँ लाइंस दिखा कर लगाना, हाँ जी ये देखें, ये सत्तावन रुपए करीब करीब इसके पास जो है वो सपोर्ट मौजूद था, तो इस सपोर्ट के करीब करीब इसने क्लोजिंग दी है, थोड़ा सा एक विक नीचे की तरफ बनाई है, लेकिन अभी मुंह इसका नीचे की तरफ ही है। तो अगर कल यहाँ से सपोर्ट लेके और थोड़ा सा मार्केट चूंकि उठ के बंद हुई है, तो अगर मार्केट का साथ मिलता है और ऊपर जाता है तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट टेकिंग की ही एडवाइस होगी। इसके अंदर अभी हाई साइड पे जहां भी ये जा रहा है प्रॉफिट टेकिंग ही करनी चाहिए अंटिल ये पैंसठ रुपए या तिरसठ रुपए को तोड़ के और ऊपर की तरफ ना खड़ा हो जाए। और नीचे की तरफ अगर आपने बाइंग करनी है, एक तो बाइंग का एरिया मैंने आपको बता दिया ऊपर की तरफ, ठीक है, और नीचे की तरफ जो बाइंग करनी है वो मैं बार बार जो आपको पिछले तीन वीडियो से कंटिन्यू बता रहा हूँ कि ये पचपन रुपए करीब करीब आए तो पचपन से चौवन रुपए करीब कहीं कंसोलिडेट करता है। अगर, अगर गिरते हुए रुक जाता है, गिरती हुई छुरी को तो नहीं पकड़ना चाहिए ना, गिरते हुए कहीं रुक जाता है पचपन से चौवन के दरमियान, तो फिर इसके अंदर आप बाइंग कीजिए, तो फिर आपको दोबारा ये सत्तावन और उनसठ के करीब करीब बेचने का मौका मिल सकता है। तो ये स्ट्रेटजी है सेल वालों के लिए कि अगर कल के दिन हाई साइड पे जाने का मौका मिले तो आप इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट टेकिंग ही कीजिएगा। तो ये जी हो गए तीन स्टॉक्स आज के और कैंडल्स के बारे में और तमाम इन्फॉर्मेशन हमने बता दी है। बाकी हमारी सर्विसेज से फायदा उठाने के लिए तमाम नंबर जो है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए होते हैं, नंबर से राब्ता करके हमारी तमाम सर्विसेज से आप लोग फायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों ने कौन से स्टॉक्स के बारे में जानना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताइएगा। इंशाल्लाह कोशिश करूंगा जो भी शरिया कंप्लायंट स्टॉक्स हों उसको अपनी वीडियो में कवर करूं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।